Hello students, आज का हमारा topic है electric field due to a solid sphere of charge ये भी हमारी गोज लो की एक application है पिछले lecture में हमें electric field due to a spherical cell पड़ा था इसमें spherical cell लिया था ये अब की है? हमारा solid sphere है उसमें सिर्फ जो हमारा charge distributed था वो surface पे था Cell थी, cell का मतलब बीच में से ओलो होता है यह सुलड़ स्फेर का मतलब स्फेर फेर पूरह पे चार्ज panels में कि उनिफर्म डिस्ट क्रार्ण फैर हो तो ससmäны इस। अन्दर भी चार्ड जिसमें कुछ जों़ेANS में में पूरह प्いきांदर हो सार्ऩर पे से निकालेंगे इसमें भी यह भी क्या हमारे गोजलो के एक अप्लिकेशन है तो क्या कंसिडर करेंगे हम एक सोलिड स्फेयर एक सोलिड स्फेयर कंसिडर करेंगे इसकी रेडियस क्या मानी हमने is capital R इस पर पूरे पे charge लेंगे हम total charge Q वो पूरे की उपर distributed ूगा to spherical cell थे उसमें हमारी सफेस सरफेस पर distributed था और solid sphere को क्या मतलब है इस पर total charge Q है हमारा वह पूरे पर है इसके अंदर भी है और surface पर है तो टोटल चार्ज के हमारा क्यों है तो हमें वो ही तीन केस लेंगे जो स्फेरिका सेन मिलिया था सबसे पहले हम जो point P पे निकाल नहीं उलेक्टरिक फिल्ड तो point P अगर हमारा outside होगा एक हमारा अगर point P है उन दो surface होगा और तीसरा हमारा point P है वो inside the sphere होगा तो हमारी इन तीनों अलग-अलग cases में हमारी electric field क्या आई है हम वो देखेंगे तो सबसे पहले हम लेंगे कि हमारा जो point P है P है वो lies outside हो का outside the sphere तो माली हमने point P हम outside the sphere मानेंगे P तो क्या करेंगे हम गोजलों में क्या करते हैं सबसे पहले हमें goes in surface जी है तो क्या करेंगे point P से हमें goes in surface ड्रों करेंगे तो हमने के एक solid sphere ले रखे हैं तो goes in surface क्या consider करेंगे हम क्या draw करेंगे ऐसे एक sphere ही मानेंगे तो इसकी radius क्या मान लिए हमने r small r हम हमेशा जो भी point P है उसकी distance small r लेके चल रहे है तो यहां पर भी हमने क्या ले लिए point P की जो distance है origin O से क्या है small r है तो क्या हो गया हमारा यह हमने क्या consider क्या है Gaussian surface है हमारा और क्या है solid sphere है हम क्या निकाल लो point P lies outside lies outside हो गया हम क्या निकालना है सबसे पहले हम hem eletric flux definition क्या कहती है phi is equal to spider finding electric flux की definition से यह सबसे हमने जब भी निकाले सबसे पहले हमने क्या क्या small element consider करते है small area element consider करते हैं उसक वज़े से electric flux निखा हतरा प्रक्या करते है integration करेंगे तो हमारा totalの electric flux आ जिएगा पूरे surface के वज़े से तो क्या करेंगे हम, point P के पास हमने small area element है, वो ds consider कर लिया, इसके वज़े से हम electric flux निकालेंगे, वो भी क्या होगा, small area element है, तो हमारे flux भी क्या होगा, small आएगा, तो क्या होगा, सबसे पहले इस area element है, इसकी direction क्या होगा हमारे, surface की perpendicular होगी, ds यह होगा, electric field होगी, वो क्या होगी, surface जो electric field निकलते हो, हर direction में इकलते हो, और surface की perpendicular निकलते हो, तो इस point पर electric field की direction कीदा हो? इधर ही होगी हमारी surface की perpendicular, तो क्या हेगा हमारा जो d5 होगा, कि हमने small area element लिया है, तो यह उत्ते है, nun small area element, total flux निकालती है, integration हो जाते हम सबसे पहले क्या निकालेंगे small flux निकाले small area element के वुझे से क्या हैगा हमारा E dot ds अब हमारा total flux होगा वो क्या होगा हमारा definition क्या थी उसका integration कर देंगे small का तो हमारा क्या जाएगा यह total flux आजाएगा तो अब dot product खोलेंगे तो क्या आएगा हमारा e ds cos theta अब हमारा theta कितना है electric field और area element है उन दोनों के बीच में हमारा angle कितना है दोनों same direction में तो angle क्या होगा हमारा zero हो गया तो cos zero कितना होगा हमारा one तो five क्या हैगा हमारे यहां से e ds और score क्या लग सकते हैं e bar ds integration of area का करेंगे तो five क्या जाएगा हमारे यहां से e into area का हमारा surface का area क्या होता हमारा four pi r square radius कौन से लेंगे हम कौन से Gaussian surface की radius है वो लेंगे तो क्या smaller तो क्या होगा हमारा four pi r square total surface area यह होता हमारा तो यहां से five के क्या value आगे e cross four pi r square यह एक equation मनगे हमारे पास equation first अब कहलेंगे हम according to तो गोज तो हम से गोज लो है वो क्या कहता है हमारा जो electric flux है वो किसके इकवल होता है हमारा चार्ज and close divided by epsilon not यह होता है हमारा charge enclosed कितना है हमारा सर्फ स्फेर है उस पर कितना charge है हमारा q charge है total तो पूरा charge enclosed हमारा point के outside है तो हमारा जो पूरा स्फेर है वो close हो गया उसके अंदर तो total charge enclosed कितना हो गया क्या हो गया तो यहांसे 5 क्या होगा हमारा क्या हूँ अपोन epsilon not यह क्या होगा हमारी second equation क्या करेंगे हम equating equation first and second तो क्या है हमारे यहांसे e cross four pi r square is equal to क्या हो अपोन epsilon not यहांसे electric field की क्या value आगे हमारी one upon four pi epsilon not q upon r square यह किसकी value होगा हमारी electric field की value आगे जब हमारा point हो surface के outside है हमार जो spherical cell थे उसमें भी electric field की value सेम आई थी तोनों में कोई फरक नहीं है जब अब हमारा जो point है वो outside होगा तो टोटल charge है पूरा sphere close होता हो जाता है हमारा Gaussian surface में तो total charge क्या हो इन close रहा उसमें भी जो total charge क्या हो था हो था और तो दोनों में इसकी radius क्या में थो हमें small a हमने क्या मान है जो point P है sorry capital R है इसकी radius जो point P है वो surface पे लाई करते हैं surface पे है तो हमारा Gaussian surface कहां से ट्रोगर तो हम पॉइंट जो point ले रखे हमने observation point है P वहां से हम सर्फेस गोसीन से बोच्छीन सर्फेस क्या होगा हमारा इसी के इसे के बड़ होगा उसकी रडियस के आमांते हम आर लेके चलते हो तो यहां पर क्या ओजब अपर हमारा स्मोल-डी स्विक्ल-डी कल आएगा हमारा e into 4pi यहां पर small r की जगे क्या जगे हमारा capital r स्केर हो जगा और goes low से हमारा 5 कितना आता है क्या वह अपॉन epsilon 0 क्योंकि जो क्या हो एंड क्लोज्ड हो कि हमारा total charge क्या हो है तो यहां से 5 क्या है आएगा क्या हो अपॉन epsilon दोनों की वेट करेंगे तो हमारी electric field की क्या वैल्यू आएगी यहां से electric field की क्या वैल्यू आएगी वन अपॉन फॉर पाई epsilon 0 क्यू अपॉन आर्ट स्केर यह हमारी electric field की वैल्यू आगई जब हमारा जो point P है वो सर्फेस पे लाएकर है तो जो हमारा स्फेरिकल सेल है उसमें भी यही वैल्यू आई थी और जो solid sphere उसमें भी यही वैल्यू आई थी तो हमारा स्फेरिकल सेल के वज़े से हमनी electric field निकाल लिए और solid sphere में जो दोनों के इसलिए हमने आप में अगर point P हमारा आउटसाइड है और सर्फेस है अगर सर्फेस पे हैं तो दोनों में क्या रहे है हमारा result सेम आ रहे है अब हमारा third case है जब हमारा जो point P है वो inside the sphere होगा ताब हमारा electric field की के अवेल्यू आईगी तो हमारा third case क्या है हमारा जो point P है point P है वो lies inside the sphere तो क्या हैगा हमारा solid sphere है हमारी इसकी radius क्या थे हमारी capital R अब क्या का नाम जो point P है वो inside the sphere होगा inside the sphere होगा तो इससे क्या करेंगे point P से हम Gaussian surface ड्रो करेंगे तो हमने एक Gaussian surface ड्रो कर लिया इसकी radius क्या है हमारी small R है total charge पूरे Pesebok पे total charge क्यु और हमने क्या है solid sphere को क्या मतलब इसके inside भी कुछ ने कुछ चार्ज ही total charge क्या है total wei यह दोने के मिला क्या हमारा चार्ज क्यों है तो inside देकना में हमें क्या देखना है सिर्व जो Gaussian surface के अंदर चार्ज अंद singularlyuba देखना है तो क्या महां लिश्क Ma does कि इसके अंदर जो चार्ज and close by Gaussian surface के अंदर के लोक्या हमारा क्यों डैसंड तो सबसे पहले 나 यक्लोग सूपनीशन से यहां कैगा e x 4piR2 गोजलो की definition से क्याएगा QN closed upon Epsilon QN closed कीतना हमारा Q' मानना है और upon में Epsilon अब हमारा यहापे Q' क्या होगा वह देखोंगे सबसे पहले हमारी total charge क्या हमारा Q है तो हमारे जो volume charge density होगे वो क्या होगे हमारी total charge क्यों मानने हमने तो volume charge density क्या होते है हमारे Q upon volume होते है तो rho is equal to total charge क्यों है volume क्या होगे हमारी जो total charge क्यों है तो total charge किसमें distributed है हमारा पूरे sphere में है तो हम sphere के volume लेंगे 4 upon 3 πi r q क्या होगे हमारी जो वोल्युम चाज़ लैंस्टी होती है, वोल्युम चाज़ लैंस्टी हम पूरी स्फेर की निकालेंगे, जो हमारे स्फेर गीवन है उसके निकालेंगे पहले हम तो टोटल चाज़ डिवाइड वाइ वोल्युम Meyer स्वेयर की volume लेंगे वह क्या हमारी 4 pięo टो तो हमारे डास होगे क्यों क्या होगा गया हमारि जो रो है टोटल और वह कितने во प Halo 3 पाइ आर क्यूब इसका क्या मतलभ है में इस वोल्यूम में निकालनी है न हमें जो हमें टोटल चार्ज क्यू डैस है किसमें निकालना हमें क्यू डैस इस वोल्यूम में निकालना है तो हमारा जो इसकी डैफिनेशन होते है वोल्यूम चार्ज डैस्ट की वोल्यूम होती है तो यहां से रो की वैल्यू आगे हमारी जो टो दालने है जिस सर्फेस पे हमारा जो q-s चार्ज डिस्ट्रिबूटेड है उस सर्फेस के अम वोलियूम लेंगे तो q-s किस सर्फेस पे चार्ज डिस्ट्रिबूटेड हमारा 4 upon 3 pi small r cube आएगा हमारा क्यों गोशन सर्फेस के रेड़े small r है और जो q-s है वो गोशन सर्फेस पे चार्ज है तो यहाँ पर कहाएगा रो इंटू 4 upon 3 pi r cube तो q-s की क्या वैल्यू होजेगा हमारी रो की क्या वैल्यू आए थी q upon 4 pi r cube इंटू में capital r cube यह क्या आगा हमारी q-s की वैल्यू है q-s की वैल्यू उसमें पुट करेंगे तो हमारे गोशलो से जो गोशलो की डेफिनेशन से जो एक्वेशन आए हो क्या आएगा हमारी q-s की क्या वैल्यू है यह हमारी q small r q divided by capital r q और अपोन में एक्वेशन नोट तो एक्वेशन फर्स्ट हमारी एक्वेशन सेकेंड क्या करेंगे एक्वेशन फर्स्ट और एक्वेशन सेकेंड को एक्वेट करेंगे क्या हमारा e into 4 pi small r square is equal to q upon epsilon r q divided by capital r q तो क्या हैगा यहां से e is equal to 1 upon 4 pi epsilon q r q और यह और निच्चे क्या हैगा हमारा r square था इदर r square तो e की क्या value हागा हमारी 1 upon 4 pi epsilon q upon q into r यह square है q by a cancel हो गया है तो क्या हैगा r upon में capital r q यह क्या है हमारी electric field की value आ गई जब हमारा point p वो inside the sphere है देख़े दुबार से बतातों कैसे होगा हमाने क्या क्या point p है वो inside the ghost and surface consider किया है तो हमारा solid sphere है पहले तो हमें spherical cell spherical cell में क्या था जो हमारा electric field की value 0 आये थी क्योंकि जो charge enclosed था वो 0 था अब हमें यहां पर solid sphere ले रहा है solid sphere का मतलब चार्ज q है वो distributed वो पूरे surface पे अंदर inside भी और surface पे भी है तो क्या होगा हमें Gaussian surface inside draw किया है मतलब point p है वो inside the sphere है तो क्या होगा Gaussian surface draw करेंगे small r उसकी radius होगी तो टोटल चार्ज q था तो हम क्या चार्ज लेना हों हमने q-dance consider कर लिया तो q-dance कैसे निका लेंगे सबसे पहले तो हमारे total volume जो चार्ज डेंस्ट होगी वो क्या होगी total charge upon total volume तो रो के आएगा हमारा total charge q था और volume क्या लेंगे total sphere के लेंगे तो क्या आएगे 4 upon 3 pi r q अब हम q-dance निकालना है मतलब की q-dance किस पर हमारा जो Gaussian surface draw कि है उस पर q-dance है तो उसकी radius के हमारे small r है तो यहांसे क्या एगा q-dance is equal to rho into 4 upon 3 pi small r cube तो यहांसे q-dance के क्या value आगे हमारी q into small r cube divided by capital r किव हम क्या करेंगे q-dance की value output कर देंगे और दोनों equation को equate करेंगे तो हमारी electric field की क्या value आगे वन अपोन फोर अपोन फोर पाई एफसल नोट q into small r upon में capital r cube यह क्या हमारी electric field की value आगे जब हमारा जो add आएगे उसमें difference है तो यह बीत क्या थी हमारी गोज लोग एक applications थी thank you students